अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। सऊदी में जो गैर मुल्की लोग रहते हैं, चाहे वो कंपनी में काम करते हैं या डोमेस्टिक वर्कर में काम करते हैं, उनके लिए खबर आया है, मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाला हूं। तो वीडियो आखिरी तक ज़रूर देखिएगा। चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ में बेल आइकन दबाकर ऑल पे कर दीजिएगा ताकि आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सकेगा। बात कर लेते हैं न्यूज़ के बारे में। सबसे पहले मैं बात करूंगा उस खबर के बारे में जो लोग सऊदी में कंपनी में काम करते हैं या तो फिर डोमेस्टिक वर्कर में काम करने से पहले हमारे बीच एक कॉन्ट्रैक्ट होता है कफील और वर्कर के बीच। उसी कॉन्ट्रैक्ट को लेकर एक नया नियम जारी किया गया है। Ministry of human resources and social development से मिली जानकारी के अनुसार सऊदी में एक नोटिस जारी किया गया है। पीरियड और कॉन्ट्रैक्ट को समाप्त करने की स्थिति में वर्कर और कफील को कुछ ज़रूरी बातों का ख्याल करना होगा। Ministry of human resources and social development से मिली जानकारी के अनुसार अगर कफील वर्कर के बीच कॉन्ट्रैक्ट को समाप्त करने की बात अगर आती है तो ऐसे स्थिति में कानून के मुताबिक सही कदम उठाने होंगे। लेबर कानून के मुताबिक बताया गया है, अगर वर्कर का सैलरी महीने के आधार पर मिलता है तो ऐसे स्थिति में कफील को कॉन्ट्रैक्ट समाप्त करने के लिए वर्करों को कम से कम एक हफ्ते पहले बताना जरूरी है। वहीं अगर वर्करों का सैलरी महीने के आधार पर नहीं मिलता है तो कफील को यह बात कम से कम वर्करों को 30 दिन पहले बताना चाहिए। नियम वर्करों पर भी लागू होता है। जो भी वर्कर अपने कफील को बदलना चाहते हैं या अपने काम को बदलना चाहते हैं या कॉन्ट्रैक्ट पेपर को समाप्त करना चाहते हैं तो कफील को या कंपनी को पहले से उनको बताना होगा। मंत्रालय के मुताबिक बताया गया है, अगर कोई भी पार्टी, चाहे वो कफील हो चाहे वर्कर हो, अगर इस नियम का पालन नहीं करता है तो उसको मुआवजा देना पड़ेगा। मुआवजे के रूप में पंद्रह दिन से लेकर दो महीने तक की सैलरी हो सकती है। इसके अलावा जो अगली अपडेट है, सऊदी अरब में काम करने वाले वर्करों के लिए सऊदी रियाद लेबर कोर्ट ने एक बहुत बड़ा फैसला लिया है कंपनियों के द्वारा। अब सऊदी अरब में काम करने वाले सारे वर्करों का कंपनी के तरफ से उनका सैलरी, उनका बोनस मिल जाना चाहिए, चाहे वो एग्जिट जा रहे हैं या छुट्टी पे जा रहे हैं। काम छोड़ने के साथ साथ उनका सैलरी, उनका बोनस मिलना चाहिए। साथ में जिस कंपनी में वर्कर काम करते हैं उस कंपनी का काम के द्वारा उनका एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट भी देना जरूरी है, ताकि वो अन्य कंपनी में, दूसरे कंपनी में अपने काम का आवेदन कर सकते हैं। लेबर कोर्ट ने सीधा कहा है, वर्करों को एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट देने के बाद उनसे किसी भी तरीके का पैसे या शुल्क नहीं वसूला जा सकता।
यह सर्टिफिकेट कंपनी छोड़ने के आवेदन के साथ ही वर्करों को कंपनी के द्वारा उनका सर्टिफिकेट प्रोवाइड कराया जाएगा, ताकि वह नए कंपनी में नए काम के लिए आसानी से आवेदन कर सकते हैं। इसके अलावा वर्कर के एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट में तारीख भी लिखा होना ज़रूरी है कि वर्कर किस तारीख को कंपनी को ज्वाइन किया था। इसके बाद छोड़ने की भी तारीख उसमें लिखा होना चाहिए कि वर्कर कंपनी को कौन सी तारीख को छोड़ा था। इसके अलावा उसमें सैलरी भी लिखा होना चाहिए कि वर्कर को कंपनी में सैलरी कितना मिलता था, ताकि वो अपना एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट दिखाकर दूसरे कंपनी में अपना काम ज्वाइन कर सकता है, वो आसानी के साथ दूसरे कंपनी में काम कर सकता है। इसके अलावा जो खबर है, वर्कर को कंपनी ने बिना किसी रीज़न के उसे निकाल दिया। वर्कर ने लेबर कोर्ट में जाकर कंपनी के खिलाफ शिकायत दर्ज कराई। बताया जा रहा है कि वर्कर को सिर्फ इसलिए निकाल दिया गया था क्योंकि कंपनी का एक ब्रांच बंद हो गया था। इतना ही नहीं, उसका कंपनी ने उसे बकाया सैलरी, एंड ऑफ सर्विस, बाकी जो बेनिफिट होता है और एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट भी उसको नहीं दिया था। बाद में वर्कर ने कंपनी को इस रवैयों को देखकर उसने मुआवजे की मांग की। इसके बाद कोर्ट ने कंपनी को, सारी कंपनियां को चेतावनी देते हुए कहा कि सभी वर्करों को इसका बेनिफिट मिलना चाहिए, इनका जो सुविधा होता है उसको मिलना चाहिए। इस बंदे ने एक्शन लेकर अपने कंपनी के खिलाफ लेबर कोर्ट में जाकर केस दर्ज कराया। इसका जो मुआवजे की मांग थी और इसका जो बेनिफिट बाकी था वो भी इसको मिला। इसने अपने लिए केस तो दर्ज कराया, लेकिन दूसरों के लिए एक रास्ता खुल गया। लेबर कोर्ट ने सभी कंपनियों को आदेश देते हुए कहा कि वर्करों का जो बेनिफिट होता है उसे उनको मिलना चाहिए। इसी तरीके से जिनको भी तकलीफ़ होता है, चाहे वो कंपनी के द्वारा या कफील के द्वारा, तो लेबर कोर्ट में जाकर केस दर्ज कराना चाहिए। हाथ पे हाथ रख के बैठने से कुछ नहीं होता है। जब हम लेबर कोर्ट में जाकर केस दर्ज कराते हैं तो इसका बेनिफिट हमें मिलता है और कंपनी और कफील के खिलाफ एक्शन भी लिया जाता है। इसके अलावा एक खबर और है, सऊदी के पब्लिक प्रोसिक्यूशन के तरफ से खबर आई है, किसी भी प्रकार का कॉन्फिडेंशियल डॉक्यूमेंट, वो चाहे कंपनी का हो या किसी भी वर्कर का हो, किसी भी क्षेत्र में कोई भी काम करता हो, वो किसी का डॉक्यूमेंट शेयर नहीं कर सकता है। अगर किसी का डॉक्यूमेंट किसी के साथ शेयर करता है तो ये कानून का उल्लंघन माना जाएगा। सऊदी का यह एक नया कानून है। हर क्षेत्र में काम करने वाले स्थानीय, खास करके गैर मुल्की वर्करों के लिए लागू है, चाहे वो बैंकिंग सुरक्षा क्षेत्र में काम करते हों या किसी अन्य जगहों पे वो काम करते हों।
किसी का डॉक्यूमेंट किसी के साथ शेयर नहीं कर सकते हैं। तो आज का था ये न्यूज़ जो मैंने आप लोग के साथ शेयर किया। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिएगा। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन दबाकर ऑल पे कर दीजिएगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।